पंजाव इच पुराणी पैंचन स्कीम लागू करन विच देरी दा मुदा गरमोंदा जा रहा है एक पास से मुलाजम जथे बंदिया दा पारा चड़दा जा रहा है ते दूजे पास से विरोधी तिरावी सरकार नू केरन लगी है हन कांगरस दे सीनियर विदाएक सुखपाल सिंग खेरा ने पगवंतमान सरकार उपर तिखा हमला बोले है सुखपाल खेरा ने ट्वीट कर दे क्या है कि दो है आचार तो बंद पराणिया पैंचना स्कीम नू बहाल करन ली पकवंतमान सरकार वल्लो नोटीस जारी कीते 6 मिनित वाद समा हो गया है पर अग्गे कोई प्रगरती नहीं होई कि ये सिरव हमाचल परदेश ते गुजराद विच आमाद मी पार्टी ली वोटा प्रापत करन ली नोटिविशन सी दास्दी की पंजाब सरकार पराणी पैंचन स्कीम बारे अगले दो महिने तक कोई फैंसरा नहीं लैंड जा रही सुब्य विच नमी पैंचन स्कीम दी था पुराणी पैंचन स्कीम ले ओनले सरकार वल्लो चार राज्यां विचे का दियान टीम पे जी जा रही है टे टीम 36गड राज्यस्तान जारखंड ते ही माचल परदेश च लागू प्राणी पैंचन स्कीम एस ओ पीज नू समझेगी ते पंजाब विच इना नू लागू करन समंदी प्रिकरावां त्यार करेगी इस तो इलावा अदियान करन वाली टीम नू दिली सरकार दे पैंचन विव आगनाल संपरक करन लई भी कहा गया है ता जो उत्ते लागू कीती पैंचन स्कीम विच कीते गे बदलावनू समझे जा सके इस तो बाद इना तब्दिलियान नू पंजाव विच भी लागू करन वारे विचार कीता जावेगा इना सारे राज़ा विच लागू प्राणी पैंचन स्कीम ते कुछ बदलावना लागू कीती गई नमी पेंशन स्कीम दा अधियान करन तो बाद अधियान टीम दो मिन्ने विच अपनी रिपोर्ट देवेगी सरकार नुए रिपोर्ट ती जून तक मिलन दी उमीद है इस तो बाद जुलाई विच पंजाब सरकार रिपोर्ट लागू करन बारे फैंसला करेगी मजूदा समय विच पंजाब सरकार 1.7 लाख मुलाजमा दे पैसे एनपीएस विच जमा करवा रही है एक करमचारी दो ही आर दो तो बाद लागू है एनपीएस स्कीम तो बाद परती कीते गे दो ही आर कती दो बाद रिटायरमेंट शुरू होन ते उनपीएस दा लाव मिलेगा अते बाकी सारे करमचारीया नो पराणी पैंशन स्कीम दा लाव मिलेगा मजूदा प्रकिरया अंसार दो ही आर कती दो बाद सरकार ते OPS दा बोज काट जावेगा पर जेकर सरकार दो आर ओपीएस नो अपनाओंदी है ते सरकार नो पैंशन फंड लेई हर सल बज़र तोल आटमेंट वदानी पवेगी ब्यूरो रिपोर्ट तेलका पंजाबी टीवी पंजाब विच पुराणी पैंशन स्कीम लागू करन विच देरी दा मुदा गरमांदा जा रहा है एक पास से मुलाजम जथे बंदिया दा पारा चड़दा जा रहा है ते दूजे पास से विरोधी तिरावी सरकार नो केरन लगी है हन कांगरस दे सीनियर विदाएक सुखपाल सिंग खेरा ने पगवंतमान सरकार उपर तिखा हमला बोले है सुखपाल खेरा ने ट्वीट कर दे क्या है कि दो है आचार तो बंद पराणीय पैंशना स्कीम नू बहाल करन ली पगवंतमान सरकार वलो नोटीस जारी कीते 6 मिन नितवत समा हो गया है पर अग्गे कोई प्रगरती नहीं होई कि ये सिरव हिमाचल प्रदेश ते गुजराद विच आमादमी पार्टी ली वोटा प्रापत करन ली नोटिवेशन सी दसदी की पंजाब सरकार पराणी पैंशन स्की बारे अगले दो महिने तक कोई फैंसरा नहीं लेंड जा रही सुबे विच नमी पैंशन स्कीम दी था पुराणी पैंशन स्कीम ले ओनले सरकार वलो चार राज़ां विचे का दियान टीम पे जी जा रही है टे टीम 36गड राज्यस्तान जारखंड ते ही माचल प्रदेश चे लागू प्राणी पैंचन स्कीम सोपीज नू समझेगी ते पंजाब विच इना नू लागू करन समंदी प्रिकरावां त्यार करेगी इस तो इलावा अधियान करन वाली टीम नू दिली सरकार दे पैंचन विव आगनाल संपरक करन लई भी कहा गया है ता जो उत्ते लागू कीती पैंचन स्कीम विच कीते गे बदलावनू समझे जा सके इस तो बाद इना तब्दिलियान नू पंजाव विच भी लागू करन वारे विचार कीता जावेगा इना सारे राज़ा विच लागू प्राणी पैंचन स्कीम ते कुछ बदलावना लागू कीती गई नमी पेंशन स्कीम दा अधियान करन तो बाद अधियान टीम दो मिन्ने विच अपनी रिपोर्ट देवेगी सरकार नुए रिपोर्ट ती जून तक मिलन दी उमीद है इस तो बाद जुलाई विच पंजाब सरकार रिपोर्ट लागू करन बारे फैंसला करेगी मजूदा समय विच पंजाब सरकार 1.7 लाख मुलाजमा दे पैसे एनपीएस विच जमा करवा रही है एक करमचारी दो ही आर दो तो बाद लागू है एनपीएस स्कीम तो बाद परती कीते गे दो ही आर कत्ती दो बाद रिटायर्मेंट शुरू होन ते उनपीएस दा लाब मिलेगा अते बाकी सारे करमचारीया नू पराणी पैंशन स्कीम दा लाब मिलेगा मजूदा प्रकिरयांसार दो ही आर कत्ती दो बाद सरकार ते OPS दा बोज काट जावेगा पर जेकर सरकार दोआरा OPS नू अपणाउंदी है ता सरकार नू पैंशन फंड लेई हार सल बज़र तोल आर्ट मेंट बदा नी पवेगी ब्यूरो रपोर्ट तेलका पंजाबी टीवी